एट ओम्स का speaker और वो भी हो गया ऊपर का, वो भी हो गया एट ओम्स का speaker. तो चलिए अब हम इस पे sound test करते हैं और देखते हैं। हाय फ्रेंड्स, मैं हूं S.K और techno science में आप सबका स्वागत है। फ्रेंड्स, आज का वीडियो पे हम एक बहुत बड़ी एक्सपेरिमेंट कर रहे हैं और वो एक्सपेरिमेंट क्या है फ्रेंड्स, यहाँ पे देखिए ये चार speaker बॉक्स है और एक एक speaker बॉक्स का आरएमएस पावर है 100 वाट, यानी टोटल यहाँ पे ऊपर आप देख सकते हैं 100 प्लस 100 200 वाट। मैं सिर्फ इस 10 इंच ऊपर की बात कर रहा हूँ, मिड रेंज और ट्विटर को मैं यहाँ पे कैलकुलेशन नहीं कर रहा हूँ। आरएमएस 100 वाट आप अगर मान के चले तो ऊपर 200 वाट और नीचे यहाँ पे 200 वाट, यानी टोटल 400 वाट load एक 200 वाट amplfier पे अगर दिया जाए तो किस प्रकार से वो परफॉर्म करता है, यही आज हम टेस्ट करने वाले हैं। और यहाँ पे देखिए ये एक 2.1 amplfier है, यानी इसका लेफ्ट राइट 100 प्लस 100 है और सबवूफर चलाने के लिए भी 100 वाट है। लेकिन सबवूफर का मैं यहाँ पे कोई भी कनेक्शन नहीं कर रहा हूँ, सिर्फ लेफ्ट और राइट जहाँ पे 100 प्लस 100 load दिया जाता है उसी चैनल पे मैं ये load दे रहा हूँ। पार चैनल में दो बॉक्स यूज कर रहा हूँ, यानी एक चैनल पे मैं 200 वाट का आरएमएस load दे रहा हूँ। इस amplfier पे 100 watt plus 100 watt 200 watt RMS output देता है और इस amplfier पे मैं 400 वाट का load दे रहा हूं। हालांकि ये load देना सही नहीं है, यहाँ सिर्फ मैं एक एक्सपेरिमेंट करने वाला हूं कि इस amplfier का पावर कितना हद तक जा सकता है, क्या ये load झेल सकता है। और आप इस प्रकार की load मत दीजिएगा। पार चैनल पे आप 100 वाट से लेकर 120 वाट मैक्सिमम load दीजिएगा और अगर हो सके तो आप 150 वाट तक भी जा सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है। लेकिन इतना load एक 200 वाट amplfier पे देना बिल्कुल सही नहीं होगा। यहाँ पे मैं सिर्फ एक टेस्ट के लिए ये वीडियो बनाया हूँ, इस amplfier का पावर को टेस्ट करने के लिए, क्या ये जो amplfier है ये load क्या ये झेल सकेगा, यही दिखाने के लिए मैं ये वीडियो बना रहा हूँ। वीडियो एक्सपेरिमेंट सब्जेक्ट का है। तो चलिए अब हम टेस्ट करते हैं। कनेक्शन कैसे करना है पहले मैं आपको समझाता हूँ। ये जो दो बॉक्स है ये पार बॉक्स 4 ओम्स का है। 4 ओम्स को अगर हम पैरेलल करेंगे तो 2 ओम्स हो जाएगा और इस amplfier पे 2 ओम्स load देना बिल्कुल सही नहीं होगा। आप इस पे 4 ओम्स load दीजिए या 8 ओम्स load दीजिए। तो यहाँ पे दो बॉक्स मेरा 4 ओम्स का है, इसलिए दोस्तों मैं ये दो बॉक्स को यहाँ पे सीरीज कनेक्शन कर रहा हूँ। ये है इसका वायर। चलिए मैं आपको पहले इसका कनेक्शन दिखाता हूँ, फिर सब्जेक्ट और भी क्लियर हो जाएगा। तो फ्रेंड्स यहाँ पे देखिए, ये जो दो speaker बॉक्स का वायर है, मैंने एक speaker बॉक्स का प्लस और दूसरे speaker बॉक्स का माइनस को एक साथ जोड़ दिया और एक speaker बॉक्स का जो प्लस था उसको निकाल लिया और दूसरे speaker बॉक्स का जो माइनस था उनसे मैं एक वायर निकाल लिया। फिर ये हो गया सीरीज कनेक्शन। सीरीज कनेक्शन करना कैसे सही होता है वो उस टॉपिक पे भी मैं एक वीडियो बनाया हूँ, आप देख लीजिएगा और सब्जेक्ट को ध्यान से समझिए। यहाँ पे प्लस से प्लस, माइनस से माइनस मैंने कनेक्शन नहीं किया हूँ, पैरेलल कनेक्शन नहीं किया हूँ। यहाँ पे मैंने बॉक्स का सीरीज कनेक्शन किया हूँ। और सीरीज कनेक्शन कैसे होता है, एक speaker का प्लस को दूसरे speaker के माइनस पे लगाया हूँ, फिर दो दो अलग अलग speaker के जो एक एक वायर बाकी रह गया है, यहाँ पे देखिए ये माइनस एक बाकी रह गया एक speaker बॉक्स का ये वाला, और ये बाकी रह गया दूसरे speaker बॉक्स का प्लस वाला, तो वही निकाल लिया हूँ और बाकी दो वायर को मैंने प्लस से माइनस से मैंने जोड़ दिया हूँ। फिर ये हो गया सीरीज कनेक्शन। तो चलिए सीरीज कनेक्शन होने के बाद ये speaker बॉक्स बन गया एट ओम्स का। और यहाँ पे भी मैं एक सब्जेक्ट बताना ज़रूर पसंद करूँगा, और ये जो सीरीज कनेक्शन मैंने किया हूँ ये भी एक प्रोफेशनल तरीका नहीं है, ये सिर्फ एक एक्सपेरिमेंट वीडियो है। क्योंकि दोस्तों अगर आप दो बॉक्स को सीरीज कनेक्शन करते हैं तो उनमें एक दिक्कत आता है। कैसा दिक्कत फ्रेंड्स, अगर इस speaker बॉक्स में क्रॉसओवर नेटवर्क है तो उन speaker बॉक्स को आप सीरीज कनेक्शन नहीं कर सकते हैं। इसीलिए ही मैं ये वीडियो बना रहा हूं, इस पे आपको थोड़ा जानकारी भी मिल जाएगा और ये टेस्टिंग भी हो जाएगा। क्योंकि दोस्तों ये दो speaker बॉक्स में क्रॉसओवर नेटवर्क लगा हुआ है। अगर क्रॉसओवर नेटवर्क नहीं लगा होता, सिर्फ मिड रेंज और ट्विटर को कैपेसिटर हो या क्रॉसओवर का कनेक्शन हो अगर क्या होता तो कोई दिक्कत नहीं था, क्योंकि यहाँ पे ये जो ऊफर है इस पे भी क्रॉसओवर का कनेक्शन है, यहाँ पे एक कॉयल जा रहा है, कॉयल के माध्यम से इस क्रॉसओवर पे कनेक्शन हो रहा है, फिर ये ऊफर से जुड़ रहा है। तो इसलिए दोस्तों अगर आप सीरीज कनेक्शन करेंगे तो इनमें थोड़ा दिक्कत आता है, लेकिन वो बड़ी मैटर नहीं है। लेकिन अगर आप प्रोफेशनल तरीके से देखें तो क्रॉसओवर लगा हुआ speaker बॉक्स को आप आपस में सीरीज कनेक्शन नहीं कर सकते हैं। हालांकि उनमें पैरेलल कनेक्शन आप कर सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं होगा। तो यही बात मैंने पहले क्लियर कर दिया हूं। तो फ्रेंड्स अब नीचे देखिए, यहाँ पे नीचे जो ये दो speaker है ये भी फोर ओम्स का है और इनका भी कनेक्शन मैंने सेम तरीके से किया हूं। देखिए फ्रेंड्स, फिर ये हो गया एट ओम्स का speaker और वो भी हो गया ऊपर का, वो भी हो गया एट ओम्स का speaker. तो चलिए अब हम इस पे sound test करते हैं और देखते हैं ये चार speaker बॉक्स को ये जो amplfier है sound king S K twenty five thousand ये किस प्रकार से इस load को झेल पाता है।
तो फ्रेंड्स काफ़ी अच्छा तरीके से ये load ले रहा है। किसी भी एंगल से ये नहीं लग रहा है कि amplfier ये load झेल नहीं पा रहा है। अब देखिए बेस को भी मैंने फुल नहीं किया हूँ और मेन वॉल्यूम कंट्रोल को भी मैं ज़्यादा नहीं दिया हूँ। तो फ्रेंड्स आपने देखा ये एक्सपेरिमेंट, और आखिर में मैं यही कहना चाहूँगा, amplfier के वाटेज के अकॉर्डिंग ही load देना बिल्कुल सही होगा। amplfier से हद से ज़्यादा load देके उनमें कुछ फ़ायदा होता नहीं है। हालांकि उस speaker को तो amplfier बजा लेता है, लेकिन उस पर ज़्यादा आउटपुट मिलेगा ऐसा उम्मीद रखना बिल्कुल गलत होगा। तो फ्रेंड्स मिलते हैं ऐसे ही किसी नेक्स्ट वीडियो पे, तब तक आप सब सुरक्षित रहें, खुश रहें। जय हिंद।